बाबा साब भीम्राव अंबेटकर जैन्ति मौस्व समिती के तत्वाधान में आयोजेद सविधान सभा के अंदर हमारे भीच में राजस्तान भारतिये जनता पाल्टी के प्रदेश अद्यक्ष विधायक डाक्टर सतीश पुनिया जी लोग सभा में मेरे सयोगी सांसत श्री रामचन बहुरा जी सांगा नेर के विधायक कि श्री अशोग लाउठी जी और इस आयोजन के शिल्पकार जो हमेशा दलित शोषित पिछड़ी मैलाओं लोगों का नेतुत करते हैं उनके जीवन में परिवर्तना है उसके लिए प्रशाश्टी सिवा में रहते हुए भी उसकी बाद सिवाओं के बाद भी लगातार प् है तकंत को हुए सरी लाल चंद डितांसवाल जी मैं सबसे पहले मारे आज यह भारत की जो राजस्तान की महिलाएज यहां बेठी है ये महिलाओं की तागत, ये महिलाओं की शक्ति, ये महिलाओं को मिला अधिकार, समता और न्याय का अधिकार, समता मुलक समाज का निर्मान इसके लिए जो सविधान के शिल्पकार है जो समानता के प्रेड़ना दायक है बाबा साहब अंबेटकर जी की को मैं सब का आवान करता हूं कि पहले बाबा साहब की जे बुलेंगे बाबा बाबा साहब भीम्राव अंबेटकर बाबा साहब भीम्राव अंबेटकर जैपूर कि इस रासधानी के अंदर कि आज यह महिला है जो बड़ी संक्या में यां बेठी है कि उन महिलाओं के अंदर कि इस समाज में नए परिवर्तन करकी आकाट्षा है आपेक्ष्या है और इस 75 वर्ष की लोगतंत की यात्रा के अंदर जो महिलाओं के जीवन में परिवर्तन आया जो महिलाओं को समानता का अधिकार मिला वह बाबा साथ भीम्राव अंबेटकर जी की देन है जिनोंने सविधान बनाने के पहले भी कि गुनी सो सताइस के अंदर महिला शिक्षा के लिए संगर्ष किया महिला समानता के लिए संगर्ष किया और आजाजी के पहले जो महिलाएं घर पर रेती थी उन महिलाओं के जीवन में संगर्ष और संगर्ष के साथ ने निर्मान की अलग जगाई और उसके बाद बाबा साथ भीम्रटकर अंबेटकर जी ने आजाजी के पहले बंबाई लेजिस्टिस्टी एसेम्बली के अंदर महिलाओं के अधिकार उनके काम करते समय उनके सास्त के लिए मेटरिनिटी लिव के लिए जिन्हों ने उस समय आवाज उठाई और जब उनको सविधान सबा का दाईत दिया तो दुनिया के अंदर अगर सविधान के अंदर सबको मतादिकार सबको समानता कादिकार लेगिंग आधार पर भेद भाव नहीं जादी के आधार पर भेद भाव नहीं सबको भारत के इस लोगतंत के अंदर अपने निर्वाजित प्रतिनियों के माध्यम से देश में प्रधानमंती कोन बने मुख्यमंती कोन बने उसके लिए मता अधिकार दिया तो बाबा साब अन्वेट कर जिये से शिल्पकार ने दिया दुनिया के कई देशों के अंदर उस समय मैलाओं को मता का अधिकार नहीं था बोट का अधिकार नहीं था लेकिन बाबा साब ने इन महिलाओं का संगर्ष आजादी के पहले भी किया और इसलिए आजादी की लड़ाई के अंदर भी 1877 की क्रांती भी इस भारत में महिलाओं ने नितुत करकर की और इसलिए आज इस 75 वर्ष की लोगतंत्र की यात्रा के अंदर कि हमने परिवर्तन देखा है कि आज भारत की महिला है कि शाय शिक्ष्याहों विज्ञानों सामाजिक शेत्रों कि तमाम शेत्रों के अंदर आज नितुत कर रही है लेकिन अब समय आ गया है कि इस महिला की कोक से पेदा होने वाल हर बेटी जो समय बाबा साब ने कहा था कि जब तक महिला शिक्षित नहीं होगी इस समाज में परिवर्तन नहीं हो सकता अगर भारत को विक्षित देश बनाना है भारत का नो निर्मान करना है तो हर महिला को शिक्षित होना पड़ेगा और इसलिए कि आज 75 वर्षबाद कि इस देश के अंदर कि मैला है चाहे बेंक के खाते को लेकर गेस के चूले से लेकर बकान से लेकर सेल प्रेफ ग्रूप बनाकर सौलंबर आत्म निर्बर से लेकर और किस तरीके से महिलाएं आत्म निर्बर हो सके भारत के प्रधानमंती जी ने एक नई दिशात्य करने का काम किया और इसलिए अब आपकी जिम्मेदारी ज़्यादा है और जिम्मेदार इसलिए आपकी ज़्यादा है कि सश्टी का निर्माण मा से हुआ है इस मा की कोक से निकली हुई हर बेटी यह हमारी जिम्मेदारी होना चीए कि हम उसको अच्छी शिक्षा दें अच्छे संस्कार दिये जो जीवन में हम कहीं अश्शिक्षित रह गये हैं कि मेरी बेटी कि सबसे ज़्यादा शिक्षित हो कि देश और दुनिया में नित्वत करें कि उसके लिए कि आपको नई अलग जगानी पड़ेगी नई दिशाते करनी होगी कि और जब इतनी बड़ी संक्या के अंदर मैला है कि हर गाह उढ़ानी के अंदर पहुंच कर कि कि हमारे घर में होने वाली बेटी कि यहीं नए भारत के भाग्य की निर्माता है कि मुझे इसको ही कि देश और दुनिया का कि नेतत की शमता पेदा करनी है तो यह समाज में जिस परिवर्तन का मिंतजार कर रहे हैं वह परिवर्तन आपको ही करना पड़ेगा कि बावा साब ने सविधान में सब अधिकार दिये हैं कि संता का अधिकार दिया है न्याय का अधिकार दिया है कि महिला सरक्षन का अधिकार दिया है कि और उन्हें दो समय गुनिस सो इकान के अंदर भी कि जब हिंदू कोट भिल कि संसत में पारिद नहीं हुआ तो सत्ता को त्याग कर इन महिलाओं के संगर्ष की नई दिशाव समय भी तैकी थी और इसलिए कि अगर हम बावा साब के सपनों को पूरा करना चाहते हैं कि तो हमारा सपना यहीं होना चाहिए कि कि हमारे कोक से बन बेड़ने वाल पेदा होने वाली बेटी कि हम उसको दुनिया की देश की सबसे अच्छी शिक्षा देंगे कि आज सभी देश के अंदर चाहे राज्य की सरकार हों चाहे केंद की सरकार हो महिला शिक्षा पर कानून के तहट भी अधिकार है और इसलिए हमें हर कानून की जानकाली होने चीए कि आज सभीधान कथा के अंदर हमारे सभीधान कथाकार आपको बताएंगे कि सभीधान में महिलाओं को क्या क्या अधिकार है भारत सरकार ने क्या क्या अधिकार महिलाओं को दिये हैं हर महिलाओं को अपने अधिकार की जानकाली होनी चीए और सजक रूप से वह अधिकार हमें मिले उसके लिए बाबा साब ने जो रस्ता बताया था कि संगर्ष का रस्ता अधिकार का रस्ता वह हमारे जीवन में हमेशा होना चाहिए कि और इसलिए कि मैं आपसे इतना आग्रह करना चाहता हूं कि कि आप सब सामुच्ता के साथ मिलकर इस राजस्तान के रगाओं के अंदर हर धानी के अंदर हर शहर के अंदर बाबा साब के इस सविधान को लेकर जाएंगे महिलाओं के अधिकार उनके दाईतों को लेकर जाएंगे हमने 75 साल तक अधिकार की बात की लेकिन अगर हमें विक्सित भारत बनाना है नया भारत बनाना है तो हमें हमारे दाईतों करतेओं को निभाते हुए इस विक्सित भारत बनाने में सबसे बड़ा योगदान महिलाओं का हो और देश और राज्जों ने देखा है कि सत्ता बनाने बिगाडने का काम करती है तो महिलाओं करती है इतनी सजक रूप से आज हमारे मद्दाता के रूप में अंदर महिलाओं है इसलिए आपके बोर्ट से सरकार बनती है सत्ता पलिवट्टि है इस बोर्ड की किम्मत भी आप समझो और आने वाले समय के अंदर हम एक ऐसे भारत के निर्माण का योगदान दें एक ऐसे विक्षित भारत का निर्माण का योगदान दें जो प्रधान मंती जी ने लाल किले के मेदान से देश की जनता को आवान किया है मुझे आशा है कि हम सब के सामुए प्रयासों से मिलकर दुनिया के अंदर जो बाबा साहब ने उस समय सपना देखा था कि भारत विक्षित राष्ट अपने बल्बूते पर बनेगा अपनी तागत पर बनेगा मेलाओं की शक्ति सामर से बनेगा आज हम सपना पूरा हुकते देख रहे हैं कि किस तरीके से दुनिया के सारे देश भारत की ओर देख रहे हैं और दुनिया के अंदर सबसे बड़ा लोगतन सबसे बड़ा विशाल देश सबसे बड़ी विशालता और दुनिया में सबसे बड़ा सविधान की तागत है तो भारत के पास है और भारत की तागत हमारी महिलाओं के पास है और इसलिए आप सामुएक रूप से आज यहां से सं साब ने जो सविधान में कहा है उस सविधान के माध्यम से हर गाउं ढानी के अंदर इस संकल्प के साथ जाएं कि भारत के निर्माण में हम सब संकल्प होकर स्योग करेंगे पुना आप सब को बहुत बहुत धन्यवार